Hello dosto, ajj ki es नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस नई वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि yono sbi apps में fingerprint को इनेबल कैसे किया जाता है। तो अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देख सकते हैं। जैसे कि आप अपने व्हाट्सएप को फिंगर से इनेबल कर सकते हैं, ओपन कर सकते हैं, और जैसे कि आप अपने मोबाइल को भी ओपन कर सकते हैं सिर्फ एक फिंगर से। तो उसी तरीके से मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने yono sbi apps को भी fingerprint की मदद से आप जो है ओपन कर सकते हैं। तो ओपन करने के लिए सबसे पहले आपको जो है yono sbi apps जो है ओपन कर लीजिए। तो ओपन करने के बाद आपके सामने में देखिए कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। तो यहाँ पे चलिए हम लॉगिन पे क्लिक कर देते हैं। तो लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कोई भी फिंगर का ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे नहीं आ रहा है तो सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, चाहे आप एम पिन से लॉगिन हो जाइए, चाहे आप यूज़र आईडी से लॉगिन हो जाइए। तो चलिए हम अपना यहाँ पे एम पिन को डाल देते हैं। एम पिन को डालने के बाद आपके सामने में देखिए कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं yono sbi का आपका डैशबोर्ड खुल जाएगा। तो यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे जाना होगा ऊपर में, उसके बाद सर्विस रिक्वेस्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आप यहाँ पे देख सकते हैं सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपका yono sbi apps जो है अपडेट नहीं है प्ले स्टोर से, तो आप सबसे पहले yono sbi apps को अपडेट कर लें। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए बहुत सारा आपको ऑप्शन मिल जाता है। आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा enable disable biometric for YONO access, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं enable disable touch ID authentication, तो यहाँ पे आपको इनेबल कर देना है। उसके बाद यहाँ पे कुछ आपको टर्म एंड कंडीशन आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए हम आपको बताते हैं। तो यहाँ पे इस पे क्लिक करके इसको आप इनेबल कर सकते हैं। उसके बाद पे आप पढ़ सकते हैं, पढ़ के आप ओके कर सकते हैं। तो ओके करने के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको टर्म एंड कंडीशन पे आपको टिक लगा देना है। उसके बाद आप यहाँ पे नीचे में एक सबमिट बटन है, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो fingerprint enable के लिए तो यहाँ पे देख सकते हैं fingerprint ऑथेंटिकेशन। तो आपका जो है मोबाइल का fingerprint स्कैनर, तो आप वहाँ पे जिस भी फिंगर को आ, देना चाहते हैं उस फिंगर पे वहाँ पे स्कैन करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे दे देते हैं। तो यहाँ पे देखिए सही निशान लग गया। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। ओटीपी को यहाँ पे इंटर कर देना है। तो इंटर करने के बाद आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। अगर आपके रजिस्टर्ड मोबाइल पे ओटीपी नहीं आता है तो यहाँ आप यहाँ पे देख सकते हैं रिसेंट ओटीपी है, तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोबारा आपका ओटीपी आ, तो ओटीपी देने के बाद चलिए हम सबमिट बटन पे क्लिक कर लेंगे। तो सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं touch ID has been enable. तो मेरा जो है fingerprint जो है इनेबल हो चुका है। चलिए हम आपको दिखाते हैं कि कैसे फिंगर से ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे चलिए हम yono sbi के होम पेज पे आ जाते हैं। उसके बाद यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। तो फिर से हम yono sbi apps को ओपन करें। ओपन होने के बाद फिर से हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे। तो लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कोई भी फिंगर का ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे फिर से हम बैक जाएंगे। यहाँ पे देखिए व्यू बैलेंस पे हम क्लिक करेंगे। तो व्यू बैलेंस पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं फिंगर ऑथेंटिकेशन। तो आप यहीं से जो है अपने फिंगर को स्कैन आप करके, यानी कि उंगली को सटा के फिंगर पे, तो आप यहीं से ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे चलिए हम कैंसिल कर देते हैं। तो कैंसिल करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आप चाहते हैं कि एम पिन से लॉगिन करना तो एम पिन से कर सकते हैं। अगर आप यूज़र आईडी और पासवर्ड से करना चाहते हैं उससे भी कर सकते हैं। अगर आप fingerprint से लॉगिन करना चाहते हैं तो यहाँ पे fingerprint से ओपन करने के लिए तो सबसे पहले यहाँ पे आप बायोमेट्रिक पे क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल में जो है fingerprint का स्कैनर, तो वहाँ पे उंगली को सटाएंगे। तो सटाने के बाद यहाँ पे देखिए मेरा जो है बैलेंस दिखा दिया जाएगा कि आपका इतना बैलेंस है। तो आप यहाँ पे बैलेंस चेक कर सकते हैं fingerprint की मदद से। उसके बाद आप यहाँ पे लॉगिन जो है नहीं कर सकते हैं fingerprint की मदद से। तो अगर आने वाले समय में अपडेट आता है तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा वीडियो बना के। तो चलिए हम देखते हैं कि क्विक पे में ये सिस्टम है या नहीं है। तो चलिए हम क्विक पे पे हम क्लिक कर देते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसमें भी है fingerprint ऑथेंटिकेशन। तो चलिए हम यहाँ से कैंसिल कर देते हैं। तो यहाँ पे फिर से बायोमेट्रिक पे क्लिक करेंगे। फ़ोन में जो है fingerprint जहाँ पे भी आपका ये स्कैनर है तो उस उंगली को आप यहाँ पे सटाएंगे। तो सटाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो है ये ओपन हो चुका है। तो ये आप यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। अगर उस वीडियो को आप नहीं देखे हैं तो आप जाके देख सकते हैं। Fingerprint का जो है एनेबल करने के लिए एक व्यू बैलेंस में दिया गया है, एक क्विक पे में दिया गया है, तो लॉगिन में भी नहीं दिया गया है। अगर आएगा इन फ्यूचर में तो मैं आपको वीडियो बना के देने का कोशिश करेंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो like SHARE Comment जरूर कर दीजिएगा। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी आप दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहेगा। तो दोस्तों फिर मिलेंगे किसी एक और नए शानदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।